इस वीडियो इस ब्रॉट तू यू बाई 5PESA.com डाउनलूड दा अप नाउ जॉब इंटर्वीव में क्या जवाब दोस्तों ने दिये थे लाइफ में जब सब कुछ खुद के दमपर किया है तो इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं? अब करो सेल्फ इन्वेस्टमेंट स्टार्ट डाउनलोड करो 5PESA अप और खोलो अपना फ्री डीमैट अकाउ यूज करो कोड़ इन्वेस्ट 200 निवेश करना हुआ आसान और पायदे मत कोरोना की मार सबसे ज्यादा टूरीजिन सेक्टर पर पड़ी है दुनिया में इस इन्वेस्टरी को कोरोना से सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है रूस ने कोरोना काल के मौके को भुनाना शुरू भी कर दिया है रूस ने वेक्सीन ट्यूरीजम की शुरुआत कर दी है जिन देशों में कोरोना की वेक्सीन नहीं मिल पा रही है उनको रूस ने अपने यहां घूमने के साथ साथ टीका लगवाने का ओफर भी दिया है इस वक्त भारत समित दुनिया के कई ऐसे देश हैं जो कोरोना के टीके की कमी से जूज रहे हैं ऐसे में इन देशों के अमीर लोग दूसरे देशों में जाकर कोरोना का टीका लगवा रहे हैं भारत में सबसे ज़्यादा लोग टीका लगवाने के लिए रूस की राजधारी मौसको को पसंद कर रहे हैं पिछले एक हफते में कुछ टूर अपरेटर्स ने कई भारतिये ग्रुप्स को मौस्को भेजा है। मौस्को टूर भारतियों के लिए सस्ता भी है। एक अंग्रीजी एकवार की खबर के मुताबिक मौस्को का 24 दिन का टूर पैकेज 1,30,000 रुपे में ओफर हो रहा है। इस टूर के दोरान ही आपको इस पुटनिक वी के दो टीके भी दिये जाएंगे। पहली डोज टूर के दूसरे दिन और दूसरी डोज 21 दिन दी जाएगी। इसके लावा साइट सीन भी इस पैकेज में आपको मिलेंगे। तीन दिन सेंट पीटर्सबर्ग और बाकी 21 दिन मौस्को में बिताने को मिलेंगे। इस पैकेज में हवाई किराया, नाश्ता, रात का खाना शामिल है। इस पैकेज में 10,000 रुपे की वीजा फीस शामिल नहीं है। इसका मतलब है कि टूर आपरेटर्स ने आपदा को अफसर में बदल दिया है। मौस्को के इस टूर के लिए टूर आपरेटर्स के पास काफी इंक्वारी आ रही है। रूस में सरकारी नियम के मताबिक 7 दिन रहने वाले विदेशियों को वैक्सीन लगाई जा सकती है। सेलानियों को सिर्फ वैक्सीन के लिए रजिस्ट्रेशन कराना होगा। अभी रूस ऐसा देश है जहां भारतियों को वैक्सीन की इजाज़त है। क्योंकि कोरूना के बढ़ते मामलों की वज़ा से कुछ देशों ने भारत से अपने उड़ाने रद कर रखी है। रूस में किसी भी भारतिये को RTPCR नेगेटिव रिपोर्ट के साथ एंट्री मिल जाती है। वहां कुरिंटीन में रहने की कोई जरूत नहीं है यानि जो लोग पैसे खर्च कर सकते हैं उनके लिए वैक्सीन ट्यूरिजम वायदे की दीन हो सकती है। इस वक्त टूर भी सस्ता मिल रहा है इसके लावब वैक्सीन की दो डोज भी लग जाएंगी यानि आम के आम और गुठलियों के दाम।